Hello friends and welcome to options for tomorrow. आप सभी लोगों का स्वागत है। आज ये वीडियो में हम बात करने वाले हैं Logics. तो सबसे पहले ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि Logics को समझना क्यों जरूरी है। किसी भी चीज की जब शुरुआत होती है तो उसका एक बेस होता है और पूरी कहानी, वो कोई भी चीज हो, कितनी ही बड़ी हो जाए, कितनी ही बड़े लेवल पे पहुंच जाए, लेकिन कभी भी अपने बेस से नहीं हटती। ये शायद आप भी जानते हैं। तो अगर हम बेस को समझें तो फिर हम पूरे प्रोसेस को समझ सकते हैं और इसी के पीछे एक बहुत बड़ा लॉजिक है। और अगर हम मार्केट में बात करें, खासकर Charts में बात करें, Charts के Logics में, तो Charts के Logics में बहुत सारे Logics आ सकते हैं। और लॉजिक का मतलब है कि पीछे की कहानी एक्चुअली में क्या हो रही है और सामने आपको एक्चुअली में क्या दिख रहा है, क्या दोनों में डिफरेंस है। और जब तक उन दोनों में डिफरेंस रहेगा तब तक आपका लॉस होता रहेगा, आपका स्टॉप लॉस हिट होता रहेगा। तो क्यों ना हम इसको और थोड़ा डीप में समझें और पीछे की कहानी और आगे की कहानी को लमसम इक्वल करने की कोशिश करें, जिससे कि हम लॉसेस को कम कर सकें और स्टॉप लॉस के हिट होने के चांसेस को कम कर सकें। जैसे कि आ, सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज, आप वीडियो में बने रहिए। अभी सबसे अभी हम चलेंगे लैपटॉप की स्क्रीन पे, Charts पर भी देखेंगे कहां पर क्या हो रहा है, कैंडल्स में, मूवमेंट्स में, पैटर्न्स में क्यों दिक्कत आ रही है। इन सारी चीज की बात हम लैपटॉप की स्क्रीन पे बात करेंगे। अभी मैं आपको लेकर चलूंगा, कुछ हम एग्जांपल्स देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले एक चीज ये समझने की कोशिश करते हैं कि एक्चुअली में कितने टाइप के लोग हैं इस मार्केट में। तो जैसा कि आपने बहुत बार नाम सुना होगा, F I I S, D I I S, बहुत सारे लोग नाम सुनते हैं। अच्छा, कुछ लोग नॉलेज लेने के भी बहुत सारे अलग-अलग तरीके के लोग होते हैं। कुछ लोग नाम सुन लेते हैं और सुन लिया, बोला ठीक है मेरे समझ में आ गया, तो वो कभी भी Logics नहीं समझते। और Logics मुझे जहां तक लगना है, लॉजिक का मतलब है बेस। किसी भी चीज के हम पढ़ाई भी करते हैं, बहुत सारे टीचर बोलते हैं कि रटने पे फोकस मत करो, बेस को समझो, लॉजिक को समझो, इससे आपको हमेशा याद रहेगा। आप रटेंगे तो एग्जाम के बाद भूल जाएंगे। बिल्कुल सेम चीज है, चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे बिजनेस हो, चाहे मार्केट हो, चाहे करियर हो, कुछ भी हो, किसी भी चीज के बारे में Logics मींस बेसिक समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, जो कि आजकल के ट्रेंड में बहुत ही ज्यादा पीछे छूट गया है। आज सभी लोग ये चाहते हैं कि अभी किस चीज की जरूरत है, अभी ये एक्स वाई जेड कंपनी है जो जावा में सिर्फ और सिर्फ पर्टिकुलर इस टॉपिक के बारे में हायरिंग निकाल रही है, तो मैं सिर्फ ये सीख लेता हूं बस। तो ये चीजें क्योंकि इतनी फास्ट हो गई है दुनिया और लोग इतने ज्यादा हो गए हैं, कंपटीशन इतना ज्यादा हो गया है कि लोग जल्दी से जल्दी चीजों को अचीव करने के चक्कर में बेसिक्स को भूलते जा रहे हैं।
तो अगर हम बात करें कितने टाइप के लोग हैं इस मार्केट में, तो आप जानते हैं जैसे F I Is, D I S means foreign investors और डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स, और उसके बाद आते हैं रिटेल इन्वेस्टर्स। तो रिटेल इन्वेस्टर्स हो, होते हैं जैसे फॉरेन इन्वेस्टर्स जो बहुत, जो इंडिया के नहीं हैं, फॉरेन में बैठे हैं और वो इंडियन मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हैं, मीन्स ऑप्शंस में ट्रेड कर, कर रहे हैं, शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, शेयर्स को बाई कर रहे हैं, शेयर्स में ट्रेडिंग कर रहे हैं। तो वो फॉरेन इन्वेस्टर्स इसलिए हैं क्योंकि वो इंडियन नहीं है, बाहर के। जैसे कि हम लोग अगर किसी फॉरेन कंट्री के मार्केट में इन्वेस्टमेंट करें या ट्रेडिंग करें तो फिर हम उनके लिए फॉरेन इन्वेस्टर्स हो गए। और हालांकि ये फॉरेन इन्वेस्टर्स बहुत बड़े ह्यूज क्वांटिटी के अमाउंट के साथ करते हैं इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग, और डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स जो अपने ही कंट्री के लोग हैं और बड़े इन्वेस्टर्स हैं, जैसे अब बड़े इन्वेस्टर्स जो भी पचास करोड़, सौ करोड़, दो सौ करोड़, हजार करोड़, इनकी ट्रेडिंग चलती है। तो अब आप ये समझिए कि कितने सारे लोग ट्रेडिंग डेली कर रहे हैं। फिर आते हैं रिटेल इन्वेस्टर जो छोटे ट्रेडर्स हैं, दस करोड़, पांच करोड़, और उनसे भी छोटे बिगनर्स हमारे जैसे जो हजार या लाखों में खेल रहे हैं। बहुत सारे लोग तो इसको खेल ही बना रखा है, कई सारे लोगों ने कि खेलते हैं, आज खेल के देखते हैं जीतेंगे या हारेंगे। ये कोई नहीं देखता कि हम खेल कैसा खेलेंगे। लोग हार और जीत के पीछे बहुत ज्यादा पागल हैं। और तो हो क्या रहा है एक्चुअली में, जितने भी रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, जो छोटे इन्वेस्टर्स हैं या छोटे ट्रेडर्स हैं, जो कि एक एक कैंडल के दो दो पांच पांच सेकंड के मूवमेंट्स में ही ट्रेड से बाहर हो जा रहे हैं, ये सब कुछ नहीं हो रहा। ये सब के सब बड़े इन्वेस्टर्स या फिर मीडियम इन्वेस्टर्स, रिटेल इन्वेस्टर्स के जाल में फंस रहे हैं। अब एक बात बताइए, आपने कॉल की एंट्री ली है, मार्केट ऊपर गई और जैसे ही आपने कॉल की एंट्री ली तुरंत एक रेड कैंडल बनी, आप डर गए, घबरा गए। आपके लेते ही रेड कैंडल क्यों बन गई? आपको लगता है कि मार्केट मुझे देख रही है, मुझे जानती है, मुझे लॉस, मुझे सिर्फ लॉस कराना चाहती है इस पूरे मार्केट में। अब मार्केट तो आपको जानती भी नहीं, आपको लॉस क्या करवाई। आप एग्जिट हो जाते हैं और उसके बाद अगली ग्रीन कैंडल बनती है और फिर तीन ग्रीन कैंडल बनती है और मार्केट ऊपर चली जाती है। तो ये क्या हुआ? ये जो है बीच में जो एक रेड कैंडल बनी जिसने आपकी हालत खराब की, वो आप उस ट्रैप में फंसे, एक बुलिश मूवमेंट के बीच में कहीं एंट्री लेके उस ट्रैप में फंसे, क्योंकि आपने लॉजिक ये नहीं समझा कि अगर पिछली बहुत देर से मार्केट बुलिश थी और बीच में एक बड़ी रेड कैंडल बनी है, that means कि फॉर एग्जांपल डिटेल में भी लैपटॉप पे जब चलेंगे तब बात करेंगे कि जो पिछले बहुत टाइम से कुछ लोग होते हैं जो शायद दो तीन दिन से अपनी कॉल को होल्ड करके चल रहे हैं, कुछ जो सुबह अभी बीस मिनट पहले किनो-, किसी ने कॉल ली है, ऐसे जितने सारे लोग कॉल ले चुके हैं पिछले पंद्रह मिनट, बीस मिनट, एक दिन, दो दिन पहले, वो कहीं ना कहीं अब प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। तो दो रेड कैंडल बन सकती हैं। प्रॉफिट बुक कर रहे हैं मींस अपनी पोजीशन से एग्जिट कर रहे हैं। कोई भी सामान आप बेच रहे हैं तो मार्केट रेड कैंडल आपको बनाकर दिखाएगी। तो ये सारे एग्जाम्पल्स हम थोड़ा डिटेल में मैं कोशिश करूंगा आपको सिखाने की, बताने की, और I hope एक एटमॉस्फेयर बना सकूं जिससे कि आप ये चीज समझ सकें, बेसिक्स के बारे में समझें। और चलते हैं सीधे लैपटॉप की स्क्रीन पे, फिर इस पे थोड़ा डिटेल में बात करेंगे हम। और मैं, मैं सिर्फ कोशिश कर सकता हूं, और अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आया आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है कि ये शायद चीज़ आपको कहीं समझने को नहीं मिली थी आज तक, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलते हैं सीधे लैपटॉप की स्क्रीन पे और देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। कोई ऐसा फॉर्मूला तो है नहीं किसी ने बना दिया, मैं अपने एक्सपीरियंस से अपनी चीजों के हिसाब से आपको सिर्फ समझाने की कोशिश करूंगा और I hope आप उन चीजों को जरूर समझेंगे। I hope, a, video को लाइक करेंगे और चलते हैं सीधे लैपटॉप की स्क्रीन पर।
स्क्रीन पर और सबसे पहले आपको जो दिख रहा है, क्योंकि किसी भी चार्ट पर आप प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा सारी बातें, क्योंकि आ, मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई भी चीज़ आपसे मिस हो। Logics पे मैं हमेशा बात करता हूँ, आप हमेशा जानते हैं कि कई बार वीडियोस में बात की है और मैंने हमेशा आपको बोला है कि कभी भी किसी भी वीडियो, आप कोई भी वीडियो देख रहे हो उसमें सारी बात सुनिए। क्यों? क्योंकि कहीं एक छोटी सी बात भी आपसे मिस हुई और वो हो सकता है आपके लिए बहुत कामगर हो सकती है आगे, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। मैं सिर्फ आपको सजेस्ट कर सकता हूं, बाकी आप लोगों की मर्जी है, करना आपको वही है जो आपका दिल कहेगा। तो किसी भी हमें मेन फोकस अपना TechnicalAnalysis रखना है, मीन्स हमें चार्ट पर रीडिंग पर फोकस रखना है। जो भी Logics की बात होंगी, मार्केट के सेंटीमेंट्स की बात होंगी, जो कुछ भी होगा दिन दुनिया में कुछ भी हो, वो सब कुछ हमें चार्ट पर दिखाई देगा। ये हम सभी जानते हैं। मार्केट अगर फॉल होने वाली है तो हमें चार्ट पे दिखेगा, अप होने वाली है तो भी हमें चार्ट पे दिखेगा, और वो किस फॉर्म में दिखेगा वो सभी आप जानते हैं कि वो हमें दिखेगा कैंडल्स के फॉर्म। तो कैंडल्स का पहले एक बेस समझ लेते हैं कि कैंडल में एक्चुअली में चार चीजें हमें पता चलती हैं, कौन-कौन सी चीजें। जैसे ही टाइम शुरू होता है तो कैंडल में सबसे पहले एक प्राइस आता है। मान लीजिए कोई भी प्राइस मान लेते हैं 16,500 निफ्टी का प्राइस खुला कैंडल का। उसके बाद बाइंग और सेलिंग प्रोसेस की वजह से डिमांड और सप्लाई में चेंज होने की वजह से प्राइस में चेंज आता है। ये बिल्कुल बेसिक है। जितना ज्यादा लोग बाई करेंगे प्राइस उतना ज्यादा बढ़ता जाएगा क्योंकि डिमांड बढ़ रही है। Simple logic.
जितना ज्यादा लोग सेल करेंगे उतना ज्यादा डिमांड घट रही है तो प्राइस घटेगा। तो मींस अगर बाइंग बढ़ेगी तो हमको ग्रीन कलर की कैंडल देखने को मिलेगी क्योंकि प्राइस ऊपर बढ़ता चला जा रहा है। तो मान लेते हैं हम एक पांच मिनट का टाइम फ्रेम लेकर चल रहे हैं और पांच मिनट में 16,500 मीन 16,500 पर प्राइस खुला था और उसके बाद सबने कॉल खरीदना शुरू कर दिया, मार्केट बुलिश हो गई और मार्केट क्लोज हुई 16,540 पर। मींस 16,500 से लेकर 16,540 पे मार्केट क्लोज हुई तो हमें कुछ इस तरीके की ग्रीन कैंडल देखने को मिलेगी जिस तरीके की आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अब इस पांच मिनट ड्यूरेशन के बीच में जिसमें 300 सेकेंड्स हैं उसमें मार्केट ने क्या-क्या मूवमेंट लिए। क्या जरूरी है कि 16,500 चांसेस क्या हो सकते हैं कि जैसे ही मार्केट 16,500 पर पहले सेकंड पर ओपन हुई उसके बाद मार्केट 16,500 के नीचे गई ही नहीं। तो मार्केट में चार्ट के कैंडल की बॉडी कौन बनाता है? बॉडी आपकी बनाता है जो आपके पास दिख रहा है सामने, एक्चुअल में जो आपको दिख रहा है ओपनिंग और क्लोजिंग। मार्केट कितने पे ओपन हुई और कितने पे क्लोज हुई पांच मिनट के टाइम फ्रेम में। मींस पहले सेकंड पे जो प्राइस होगा वो, और चार फोर मिनट्स फिफ्टी नाइन सेकंड के बाद जैसे ही फाइव मिनट्स कंप्लीट होंगे तब जो प्राइस होगा वो उसका क्लोजिंग प्राइस होगा। उसके बीच में मार्केट कहीं भी गई हो ऊपर या नीचे, वो सारा प्राइस आपको अप मींस हाई और लो होगा। मान लीजिए कि बीच में ड्यूरेशन में मार्केट कहीं भी नीचे गई तो मार्केट sixteen thousand, sixteen thousand four hundred ninety गई थी जो 16,500 के नीचे था, तो आपका वो लो पॉइंट होगा, लोवेस्ट पॉइंट जो होगा वो लो पॉइंट हो जाएगा। तो ये आप मूवमेंट समझ रहे हैं, क्योंकि मार्केट 16,500 पे ओपन हुई थी और 16,540 पे क्लोज हुई, इसलिए जो ओपन प्राइस था उससे क्लोजिंग प्राइस ऊपर है तो आपको कैंडल ग्रीन दिखेगी, मींस अप मूवमेंट हुआ है, प्राइस बढ़ा है। तो अब प्राइस बढ़ने का मतलब पहला लॉजिक दिमाग में बिठा लीजिए कि डिमांड बढ़ी, डिमांड बढ़ी है। क्यों बढ़ी? आप इस कैंडल को देखने के बाद समझ रहे हैं, जब ये कैंडल पूरी बन गई है तब आपने समझा कि डिमांड बढ़ी। ये लोग जो डिमांड बढ़ा रहे हैं, जो इसी कैंडल में बाइंग कर रहे हैं, इनको कैसे पता कि हमें डिमांड बढ़ानी? ये हैं बड़े इन्वेस्टर्स जो बड़े पैसे लगा रहे हैं, क्योंकि एक बड़े मार्केट को चलाने के लिए एक बड़ा अमाउंट, आप खुद समझिए कि एक शेयर का प्राइस पांच रुपए है जस्ट सपोज, और जिसका वॉल्यूम एक अच्छा खासा है, और अगर आपके पास पांच रुपए के शेयर खरीदने के लिए आपके पास पचास करोड़ रुपए हैं, तो पचास करोड़ रुपए के हिसाब से पांच रुपए का शेयर आप कितने खरीद सकते हैं, आप कैलकुलेट करिए।
कम से कम 10 करोड़ शेयर्स आप खरीद सकते हैं। 50 करोड़ रुपए के हिसाब से 5 रुपए का शेयर, 10 करोड़ शेयर की आप जैसे ही बाइंग करेंगे तो सोचिए उसके प्राइस का डिमांड कितना हो गया और उसका प्राइस बढ़ जाएगा। तो सेम ऐसे ही बड़े इन्वेस्टर जब बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं या ट्रेड करने के लिए पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो प्राइस में चेंजेस आते हैं। तो पहली दूसरी चीज आप, आप ये समझ गए कि वॉल्यूम अगर है ट्रेडिंग में, वॉल्यूम मींस लोग जितने ज्यादा हैं ट्रेड करने के लिए, तो हमें कैंडल्स की बॉडी या कैंडल्स की पूरी लेंथ की अगर हम बात करें लोअर से लेके हाई तक, हमें बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी हाइट। जैसे मैं आपको ले चलता हूं चार्ट पे, फिर हम कैंडल में देखते हैं। अगर मैं इस कैंडल की बात करूं, जो ये कैंडल आपको दिख रहा है, एक ये कैंडल है और एक कैंडल आपके पास ये है। इस कैंडल की अगर मैं बात करूं तो इस कैंडल ने टोटल पॉइंट्स जो कवर किए हैं वो कवर किए हैं। इसका हम हाई देख लेते हैं, लो देख लेते हैं, 15,690, 15,675 मान लेते हैं लो। तो मींस ओनली एंड ओनली 15 पॉइंट्स इस कैंडल ने कवर किए हैं। और अगर हम इस कैंडल की बात करें तो इस कैंडल का हाई देके 15,710 मान लेते हैं, लो 15,677 मान लेते हैं। मींस ऑलमोस्ट 25 प्लस 10, 35 पॉइंट्स इसने कवर किए। मींस इस पर्टिकुलर 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम में जो बाइंग रही या सेलिंग रही, जो कुछ भी रही, वो बहुत ज्यादा रही। हालांकि ये ग्रीन कैंडल है, मार्केट ने यहां से ओपन लिया है, जो इसका हाई था, सॉरी जो इसका लो था वो था 15,677। आपको यहां दिख रहा होगा लिख के, जब इस कैंडल पे आप कर्सर लाएंगे तो आपको यहां दिखेगा 15,677, और जो इसका ओपन रहा वो 15,680 रहा। मींस ओपन होने के बाद सिर्फ 3 पॉइंट से नीचे रही है और उसके बाद मार्केट ऊपर ही चली गई। क्लोज कहां लिया इसने? 15,707 पर। तो सिक्स सिक्सटी, सिक्स एट्टी से लेके 707, ऑलमोस्ट 27 पॉइंट्स ऊपर मार्केट क्लोज हुई और एक बहुत अच्छा बुलिश मोमेंटम दिखा इसमें। इसका मतलब क्या है? अब मतलब समझते हैं। क्या इसके पहले भी बुलिश मोमेंटम था? जी बिल्कुल था। कहानी कहां से शुरू हुई? यहां से शुरू हुई। यहां से मार्केट लगातार फॉल कर रही थी, मार्केट रेड थी, नीचे ड्रॉप हुई, बीच में मार्केट ने यहां ओपन लिया। देखिए आप लॉजिक को समझते चलिए, मार्केट ने ओपन कहां लिया? यहां लिया है। जैसे ही मार्केट ने यहां ओपन लिया है, मार्केट उसके बाद ऊपर भी गई है, नीचे भी गई और ऊपर क्लोज हुई, लेकिन बहुत ज्यादा बड़े पॉइंट से ओपन ऊपर क्लोज नहीं हुई। हालांकि मार्केट ग्रीन बनी। मींस कहने का यह है मार्केट ने यहां तक जाने की कोशिश की, मींस बायर ने मार्केट को वहां तक ले, क्योंकि बायर ही है जो मार्केट को ऊपर ले जा सकता है। बायर ने मार्केट को यहां तक लाने की कोशिश की, लेकिन सेलर ने वापस मार्केट को नीचे लाकर पटक दिया। This means buyer का पावर कम पड़ गया।
हाँ, पूरी मार्केट में है क्या, बायर और सेलर के बीच में टकरार। अगर आप बाइंग कर रहे हैं तो बायर है, सेलिंग कर रहे हैं सेलर। तो बायर और सेलर के बीच में जो भी लड़ाई होगी वो आपको यहां पे दिखेगी। अगली कैंडल पे आते हैं। अगली कैंडल मार्केट ने बिल्कुल जहां क्लोज हुआ था वहीं पर मार्केट ने ओपन लिया। अब मार्केट फिर से ऊपर गया, मींस बायर ने फिर से ताकत लगाई। मार्केट यहां ओपन हुआ, बायर आए, बायर ने फिर से ताकत लगाई, मार्केट को ऊपर तक लेकर गए। लेकिन यहां तक आने के बाद सेलर्स इतने ज्यादा ताकतवर निकले, इतने ज्यादा ताकतवर निकले कि उन्होंने इवन ओपन प्राइस से भी नीचे मार्केट को गिरा दिया। तो मार्केट में रेड कैंडल बनी। ये सारा खेल आप, आप इस कैंडल में समझिए, इस कैंडल में समझिए, इस कैंडल में समझिए, तो आपको यही समझ में आ रहा होगा कि हर कैंडल इंडिकेट कर रही है मार्केट को नीचे गिराने के लिए, और आपको लगातार मार्केट में डाउन मूवमेंट दिख रहा है। अब बात करते हैं इस कैंडल की। यहां पर मार्केट ने, ये इस कैंडल का लो था जहां पर बिल्कुल मार्केट ने ओपन लिया, मार्केट ऊपर गई, उसके बाद ग्रीन में क्लोज हुई। अगली कैंडल का ओपन देखिए, अगली कैंडल का ओपन बिल्कुल एग्जैक्टली पिछली कैंडल के क्लोज के पे था। मार्केट ने यहां पर दोनों मूवमेंट लिए, नीचे और ऊपर। मार्केट क्लोज कहां हुई? यहां क्लोज हुई। अब धीरे धीरे मार्केट का सिनेरियो बदल रहा है। अगली कैंडल ने फिर से जहां मार्केट क्लोज हुई थी वहां ओपन लिया और अब की बार एक बहुत बड़ा मूवमेंट ऊपर दिखाया। मींस अब बाइंग में वॉल्यूम बढ़ रहा है, बाइंग में वॉल्यूम बढ़ रहा है, मार्केट ग्रीन हो रही है। अब आप आए मार्केट के बीच में, यहां पे कहीं आपको लगा मार्केट बुलिश हो रही है, आपने बिल्कुल सही पहचाना कि मार्केट बुलिश हो रही है, लेकिन जो बीच की समस्या थी, ये समस्या, इस समस्या की अगर हम बात करें तो ये क्या समस्या है? जिन लोगों ने यहां एंट्री बनाई, अब हमने बात की ट्रेडर्स कितने टाइप के होते हैं, यहां पे आती है बात बड़े ट्रेडर्स की। बड़े ट्रेडर्स ने यहां पे मोमेंट बना लिया बुलिश का और उन्होंने अपनी पोजीशन ले ली और होल्ड कर लिया। अब जो छोटे ट्रेडर्स हैं जो स्कैल्पिंग करते हैं, जिनकी ट्रेड ही दो मिनट की होती है, पांच मिनट की होती है, तीन मिनट की होती है, जिनका टारगेट ही एक ट्रेड में पांच रुपए, दस रुपए, पंद्रह रुपए या मीन्स टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट होता है। जिसने यहां पे एंट्री ली, अगर वो स्कैल्पर है तो वो कोशिश करेगा यहां पे कहीं एग्जिट कर जाने का, क्योंकि उसका बीस परसेंट का टारगेट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, नॉर्मल है, क्योंकि यहां पे एंट्री ली है और यहां पे एग्जिट करेगा वो, क्योंकि स्कैल्पर है ही इसीलिए बना। जो स्कैल्पिंग करता है वो है ही इसलिए बनता है कि मेरे को सिर्फ दो ही कैंडल का टारगेट रखना है। तो अगर वो यहां एंट्री ले रहा है, ऑब्वियस सी बात है ये दो कैंडल के बाद वो एग्जिट करेगा, तो जितने भी स्कैल्पर होंगे जिनके टारगेट्स दो कैंडल के होंगे वो यहां एग्जिट करेंगे, जिसकी वजह से मार्केट एक डाउनफॉल लेगा। आपने यहां पे कहीं कॉल की एंट्री बनाई थी, आपने ये लाल कैंडल देखी, आपकी हालत खराब हो जाएगी।
लेकिन ये है क्या, ये है क्या जो मार्केट को नीचे फॉल कर रहा है? ये उन लोगों की प्रॉफिट बुकिंग है। प्रॉफिट बुकिंग तभी होगी अगर बाइंग की है तो यहां पे सेल करेंगे तभी प्रॉफिट बुक होगा। यहां पे जिन्होंने पोजीशन बनाई है, यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने पोजीशन बनाई, बड़े इन्वेस्टर्स ने भी बनाई, छोटे इन्वेस्टर्स ने भी बनाई, रिटेल ट्रेडर्स ने भी बनाई, आप लोगों ने बनाई जिनका दस हजार बीस हजार का कैपिटल है। अब बात है टारगेट की। आपका टारगेट है बीस रुपए का, किसी का टारगेट है दो सौ रुपए का, किसी का टारगेट है सौ रुपए का। तो जिनका टारगेट बीस रुपए का है उनका टारगेट यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, वो निकलेंगे क्योंकि वो अपने रूल के हिसाब से चल रहे हैं, वो यहाँ पे निकलेंगे। अब आपने एंट्री ही यहाँ पे ली है तो वो लोग जहां निकलेंगे एक रेड कैंडल बनाएंगे। वो जितने भी जिनका बीस रुपए का टारगेट था, पंद्रह रुपए का टारगेट था, वो सारे इन तीन कैंडल्स में निकल गए। बड़े ट्रेडर्स अभी भी मैदान में है, मार्केट अभी भी ऊपर जा रही है, आपको दिख रहा है लगातार। अब बात करते हैं ये रेड कैंडल क्यों बनी। मार्केट ऑलमोस्ट लास्ट पे है, मीन डे क्लोज पे है। डे क्लोज पे जब मार्केट है तो ऑब्वियस सी बात है कि जिन्होंने यहां प्रॉफिट बुक नहीं किया है, जो पोजीशन को होल्ड नहीं करना चाहते हैं, वो क्या करेंगे, पोजीशन से एग्जिट होंगे। कुछ लोगों ने यहां भी एंट्री बनाई हुई है, स्कैल्पर की अगर बात करें या बड़े इन्वेस्टर की बात करें जो यहां से यहां तक भी पॉइंट्स कवर करना चाहते थे, मींस 15,664 और मार्केट 15,720, 664, ऑलमोस्ट 100 पॉइंट का जिनका टारगेट था वो यहां पे एग्जिट करेंगे। और also day close last candle है, मार्केट बंद होने वाली है, अगर वो उनका कॉन्सेप्ट है कि वो होल्ड नहीं करना चाहते हैं तो उनको एग्जिट करना पड़ेगा, अपना प्रॉफिट बुक करना पड़ेगा, जिसकी वजह से ये रेड कैंडल आपको दिख रही है। तो ये सारी है Logics की बातें। और कोई कैंडल ले लेते हैं, आप कैंडल के लॉजिक को एक बार समझने की कोशिश करते हैं थोड़ा सा, क्योंकि जब बात कर रहे हैं तो अच्छे से ही बात कर लेते हैं। अगर हम यहां देखें, मार्केट लगातार फॉल हो रही थी, ये बड़ा मूवमेंट, बड़ा वॉल्यूम, बड़ी कैंडल। अब इसकी शेडो की बात करें, मैं हमेशा बोलता था ना कि शेडो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अगर मैं इसकी शेडो की बात करूं तो मार्केट यहां तक गई है, उसके बाद क्लोज यहां पे हुई, मींस यहां तक आने के बाद यहां कोई है जो मार्केट को इससे नीचे नहीं जाने दे रहा है, और वो है बायर। जैसे ही मार्केट यहां आती बाय, बायर बाय कर लेते, जैसे ही मार्केट यहां आती बायर बाय कर लेते, मार्केट फिर से ऊपर चली जाती। यहां क्लोज हुई, फिर यहां पे ओपन हुई, थोड़ा सा सेलर ने अपना प्रेशर दिखाया, ऑलमोस्ट सेलर इतना प्रेशर दिखा चुका है, अब बायर यहां पे आ गया। क्यों? यहां पे कहीं सपोर्ट रहा होगा पीछे, तो सपोर्ट रेजिस्टेंस की जब वीडियो बनाएंगे उसमें देख लेंगे सपोर्ट रेजिस्टेंस के बारे में। अब बायर ने यहां बंद किया, थोड़ी सी ताकत लगाई है बायर ने, उसके बाद सेलर ने फिर से नीचे गिराया मार्केट को, क्योंकि ये अपना प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं। जितने भी यहाँ पे पुट वाले हैं ये अपना प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं, ये अब सेल करेंगे, यहाँ पे कोई सारे लोग सेल करेंगे, जो सेलर थे वो बाई करेंगे, उल्टा।
मार्केट ने एक, एक और डाउनफॉल दिया। अब यहाँ पे हम यूज कर लेते हैं एक बार आरएसआई इंडिकेटर। इंडिकेटर में चाहते हैं यहां से लगाएंगे हम RSI indicator, relative strength index, ये हमने लगा लिया रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। क्यों, अब बात करते हैं इस पॉइंट की बात करें अगर, इस पॉइंट की, इस पॉइंट पे आरएसआई में हम चेक करेंगे पहले कि आरएसआई की क्या स्ट्रेंथ है। ये रहा आरएसआई का पॉइंट है हमारा, यहाँ पे क्या है 17, ठीक है। अगला पॉइंट हमारा नीचे है, इसकी बात कर रहे हैं हम इस कैंडल की, और इसकी स्ट्रेंथ हम चेक करेंगे, इसकी स्ट्रेंथ है 17.32, इसकी स्ट्रेंथ थी 17.1। मींस आरएसआई में स्ट्रेंथ डाउन नहीं हो रही है, प्राइस में स्ट्रेंथ डाउन हो रही है, मींस वॉल्यूम में स्ट्रेंथ कहीं ना कहीं कम हो रही है पुट वाले एरिया में। तो मींस अब मार्केट सपोर्ट ले सकती है। अगर हो सकता है कि एक कैंडल और भी बन सकती थी, जो आपकी कैंडल यहां पे क्लोजिंग देती, हो सकता है अगली, और आरएसआई आपका यहां आ जाता। मींस आरएसआई में स्ट्रेंथ खत्म होती जा रही थी, मार्केट आपको नीचे की तरफ भेज रही थी। आप आरएसआई वाली वीडियो जरूर देखिएगा, ऊपर आई बटन पे क्लिक करिए, आरएसआई वाली वीडियो देखिए, एक पर्टिकुलर वीडियो मैंने बना रखी है। बाकी कोर्स में तो है ही बहुत कुछ, सब कुछ, लेकिन फिर भी कुछ लोग जो सेलेक्टेड चीजें पूछ रहे थे वो मैंने अलग से वीडियो बना दी। यहाँ पे आ गए सारे बायर एक साथ, यहाँ पे स्ट्रेंथ खत्म हो गई पुट की और एक बड़ी बुलिश कैंडल बनी। मतलब आप ये देखिए मार्केट में बायर्स यहाँ एंट्री लिए पूरे पांच मिनट तक बायर्स ही बायर्स मार्केट को ऊपर लेते चले गए और उसके बाद बायर्स ने अपना कमाल दिखाना शुरू कर दिया और बायर्स काफी ऊंचे तक मार्केट लेके गए। और जितनी भी बीच में ये रेड कैंडल्स बनी है ये सारी कौन एग्जिट हो रहा है, क्योंकि अगर स्कैल्पर यहां से एंट्री ली उसने, चलिए इस, इसको ब्रेक होने के बाद यहां एंट्री ली कॉल के साथ, तो स्कैल्पर यहां तक स्कैल्पर का काम खत्म है, कुछ स्कैल्पर का यहाँ काम खत्म, कुछ स्कैल्पर का यहाँ काम खत्म, कुछ लोगों ने अगर होल्ड किया तो यहाँ पे काम खत्म। तो जितनी भी ये प्रॉफिट बुकिंग हो रही है सारी स्कैल्पिंग की हो रही है, जहाँ hundred points, ten hundred sorry fifty points, sixty point जो छोटे ट्रेडर्स हैं उनकी सबकी ये चीज़ें कंफर्म हो रही हैं। इसलिए मैं बोलता हूँ कि Logics को समझिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं एक बार Gap Up और गैप डाउन जब होता है तो मार्केट में हमें किस तरीके से मार्केट को देखना चाहिए। हालांकि बात हम वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस की वीडियो में जरूर करेंगे। तो अब बात कर लेते हैं कहीं Gap Up गैप डाउन हुआ है, ये तो खैर अभी कल का ही चार्ट है, आगे की कुछ पीछे चल लेते हैं थोड़ा सा। जैसे कि बहुत बार होता है कि मार्केट में कुछ लोगों ने जो बिल्कुल बिगनर हैं, कुछ लोगों ने एक सिनेरियो बना रखा है कि अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है तो पुट खरीद लो, अब यहां देखिए आप, यहां पे क्या देखने वाली चीज है, एक चीज देख लेते हैं कि आपने देखा होगा कि मैक्सिमम निफ्टी जो है अगर कोई भी पॉइंट का मूवमेंट लेती है, चाहे अप ले चाहे डाउन ले, ज्यादा से ज्यादा 400 पॉइंट मैक्सिमम की बात करूं मैं, 400 450 पॉइंट ले सकती है। अब यहां पे मार्केट क्लोज हुई, ये मैं ही नहीं बोल रहा हूं, आप भी एक्सपीरियंस आपने भी किया होगा, आप भी देखिए सारी चीजें बैक टेस्ट करते रहिए। 15,855 पे मार्केट क्लोज हुई, यहाँ पे 15,883 पे मार्केट ओपन हुई, 15,700, ऑलमोस्ट वन टू हंड्रेड पॉइंट्स का Gap Up, गैप डाउन। तो जब 200 पॉइंट्स का ऑलरेडी मार्केट गैप डाउन ले चुकी है, 200 पॉइंट्स निफ्टी के लिए बहुत होते हैं, तो 200 पॉइंट्स का जब market already gap up gap down ले चुकी है, तो अब अगर आप सोच रहे हैं कि और डाउन चली जाए तो यह बहुत बड़ा फॉल हो गया। जब आप देख रहे हैं साथ के साथ आरएसआई में भी आपको ऑलमोस्ट 30 पे पहुंच चुका है, तो यहां पुट की, अब आप पहली कैंडल देखिए, इसने आपको जरूर पुट लेने पे मजबूर किया होगा। इसलिए मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि पहली एक दो कैंडल को, दो तीन कैंडल को हमेशा इग्नोर करें। कहानी क्या होती है समझते हैं जरा, क्यों इग्नोर करना चाहिए। कल की मार्केट में अगर हम यहां की बात करें, बहुत सारे लोगों ने कॉल की एंट्री ली होगी और कुछ लोगों ने होल्ड भी किया होगा कॉल को। जैसे ही गैप डाउन हुआ, लॉस, एक अच्छा खासा लॉस, वो तुरंत एग्जिट करेंगे। कॉल थी, एग्जिट कैसे करेंगे? सेल करके, पैनिक होकर सेल करेंगे। सेल करेंगे, अगर ज्यादा लोग सेल करेंगे तो कैंडल क्या बनेगी? रेड बनेगी, सिंपल। गैप डाउन हुआ, बहुत सारे लोगों ने सोचा कि गैप डाउन हुआ है मार्केट नीचे जाएगी, वो क्या बाई करेंगे? पुट बाई करेंगे। फिर से क्या बनेगा? रेड बनेगा। लेकिन कहानी कुछ और ही होनी थी। ये लॉजिक आप भूल गए कि ऑलरेडी 200 पॉइंट का गैप है और ज्यादातर कोशिश मार्केट ये करती है कि जो उसने गैप अगर बड़ा दिया है तो उसको फिल करने की कोशिश करती है। ये Logics में हम बात कर रहे हैं। अगली कैंडल ग्रीन बनी, फिर ग्रीन बनी, मार्केट ने आपको अप मूवमेंट दिखाना शुरू कर दिया। अगर आपने पहले कैंडल में एंट्री नहीं ली होती पुट की, आप वेट करते, तो जब ये दो तीन कैंडल रेड बनी और जब डे हाई ब्रेक हो गया, 15 मिनट्स का हाई जब ब्रेक हो गया, तो आप कॉल में एंट्री बनाते और प्रॉफिट बुक करते। तो I hope ये लॉजिक भी आपको समझ में आ गया होगा। तो ये सारी चीजें हैं, अगर आपको ये सारी चीजें समझ में आ रही हैं, अगर मुझसे कोई भी चीज छूट रही हो आप कमेंट करके बताइएगा। मैं मिलता हूं आपको आगे, कुछ और इंपॉर्टेंट बात बतानी है, वीडियो में बने रहिए। आगे मिलता हूं मैं आपसे, कुछ इंपॉर्टेंट बात करते हैं, आपके लिए भी अच्छी होंगी। अभी बात करते हैं हम आगे।
तो आई होप ये Logics जो है छोटे-छोटे हैं। देखिए मैंने जितने भी Logics की बात की बहुत ही ज्यादा छोटे-छोटे Logics हैं। किसी कैंडल पे है, किसी शैडो पे है, ओपनिंग पे है, क्लोजिंग पे है, ये सारी चीजें मैटर करती हैं। इसीलिए मैं हमेशा आपको प्रैक्टिस के लिए बोलता हूं कि प्रैक्टिस में आपको करना क्या है, इन्हीं सारी चीजों के लॉजिक को दिमाग में रखते हुए चीजें टेस्ट करनी है कि क्या मैं जो सोच रहा हूं या मैंने जो बताया है या आपने कहीं से भी सीखा है या आपने कॉम्बो कोर्स में जो कुछ भी सीखा है, उन सबको टेस्ट करना है। भाई मेरे, सबको टेस्ट करना है। कोई भी चीज है, आप कोई भी चीज सीख रहे हैं, उन्हें टेस्टिंग जरूर करनी है। वर्चुअल ट्रेड करिए, पुराने Charts देखिए। जब आपको जिंदगी ही Charts के आगे बितानी है तो Charts को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। Charts को समझिए, बैक टेस्ट करिए, 20 दिन, दिन में 10, 15, 20, 50 जितने चार्ट देख सकते हैं चार्ट देखिए। और कोर्स में जो कुछ भी, जैसे आपने कोर्स में कोई भी पैटर्न सीखा है, कोई भी लॉजिक सीखा है, उसको वहां ढूंढने की कोशिश करिए। बिल्कुल एग्जैक्टली सेम जैसे वहां रूल्स और जो मैंने बता रखे हैं वो सारी चीजें आप सेट करिए वहां पे। बैक टेस्ट, पुराने Charts पे जाइए, फिर देखिए कितने परसेंट वो चीज आपके लिए काम करती है। तो टेस्टिंग करते रहिए, बैक टेस्टिंग करिए, वर्चुअल ट्रेड करिए, तुरंत मत कूदिए कभी भी मार्केट में। इतना आसान नहीं है आपके लिए कि आप बिगिनर आए, किताब पढ़ ली, वीडियो देख ली, चल गए पैसे लेकर। पैसे लेकर मत आइए। वर्चुअल ट्रेड एप्स हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो बिना पैसे के आप ट्रेड कर सकते हैं। अपनी चीजों को पहले चेक करने के लिए पेपर पर ट्रेड ले लीजिए। वर्चुअल ट्रेडिंग एप्स हैं। तो कमेंट करके बताइए क्या चीजें मिस हो गई हैं। शायद इसमें अगर आपको लगता है कोई चीज मिस हो गई है, अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर लीजिएगा। फिर हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस की वीडियो के बारे में बात करेंगे। तो ऐसे ही देखते रहिए वीडियोस, सीखते रहिए। कोर्स नहीं ज्वाइन किया, करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो कर लीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है वेबसाइट का, जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और कमेंट जरूर करिए, अपने क्वेश्चंस को जरूर मुझ तक पहुंचाइए। और फिर क्यू एन ए की वीडियो, रेजिस्टेंस वीडियो, बहुत सारी वीडियो पेंडिंग है, आप जानते हैं मैं बिजी था। तो सब कुछ लेकर आएंगे, सब कुछ सिखाएंगे, सब कुछ सीखेंगे और एक अच्छी ट्रेड करेंगे। Thank you very much guys, मिलता हूं बहुत जल्द एक नई वीडियो में।